Hello and I welcome you all मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। बीते रोज यानी कि 18 मार्च को Pakistan ने Afghanistan में टारगेटेड तरीके से बॉम्बिंग किया, जिसमें कि Afghanistan के सरकार का ये कहना है कि उस अटैक में आठ लोगों की जान गई है, जिसमें कुछ बच्चे हैं, कुछ महिलाएं हैं। एक सवाल जो दिमाग में आ सकता है वो ये है कि आखिर में Pakistan ने अटैक क्यों किया Afghanistan के ऊपर। और इससे एक चीज़ हमें और भी समझ में आता है कि Pakistan और Afghanistan के बीच में रिलेशंस काफ़ी ख़राब हैं। इस वीडियो में हम समझेंगे कि आखिर में Pakistan और Afghanistan के बीच में रिलेशन बीते कुछ सालों में ख़राब क्यों हुए हैं। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। अगर हमें कोई डिस्प्यूट को समझना है तो सबसे बेस्ट तरीका होता है कि हम इतिहास में जाएं। Pakistan और Afghanistan को जो एरिया अलग करता है यानी कि बॉर्डर, उस बॉर्डर का नाम है डूरंड लाइन, जिसको कि ब्रिटिशर्स ने बनाया था अपने हिसाब से अपने सहूलियत के लिए। लेकिन बीते कुछ सालों में ऐसा हुआ है कि वैसे लोग या वैसे फैमिलीज जो बॉर्डर के आसपास रहते हैं उनका मूवमेंट काफी रिस्ट्रिक्ट हो गया है। ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि Pakistan और Afghanistan के बीच में रिलेशंस खराब हुए हैं और बीच में बॉर्डर है, तो अगर किसी को ट्रैवल करना है Pakistan से Afghanistan की तरफ तो उनको लीगल डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे। अब Afghanistan में भी ट्राइब्स रहते हैं, Pakistan में भी ट्राइब्स रहते हैं। अगर आप इनको ये समझाएंगे कि आपको ट्रैवल करने के लिए डॉक्यूमेंट्स चाहिए तो पर्सनली मुझे लगता नहीं है कि ये लोग कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह मानेंगे और किसी सरकार के पास वो जाके उस डॉक्यूमेंट पे साइन करवाएंगे। और उसके बाद बहुत सारे जो अटैक्स हुए हैं रिसेंटली, या अगर आप रफली ये समझें कि दस अटैक्स में कम से कम नौ अटैक्स या उससे भी ज़्यादा जो अटैक्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ बॉर्डर के आसपास ही हुए हैं। और जो रीसेंट अटैक किया गया है Pakistan के फोर्सेस के द्वारा वो भी कोस्ट में ही किया गया, यानी कि ये भी काफ़ी क्लोज है आपके बॉर्डर से। तो Pakistan और Afghanistan के बीच में जो रिसेंटली जो रिलेशन खराब हुए हैं उसके पीछे का वजह है ये डूरंड लाइन। ना तो Pakistan कभी बैठ के Afghanistan से बात किया है अपने बॉर्डर के इश्यूज को सॉर्ट आउट करने के लिए, ना ही तो कभी Afghanistan Pakistan के पास आया है बातचीत करने के लिए। एज अ रिजल्ट क्या होता है कि मल्टीपल ऐसे अटैक्स हुए हैं Pakistan के आर्मी के ऊपर, और अगर अब Pakistan के आर्मी रिटेलिएट नहीं करेगा तो इसका एक जो सबसे बुरा इंप्रेशन पड़ेगा वो ये है कि Pakistan के मिलिट्री या उनके जो आर्मी है या एज एन फोर्स है वो काफी कमजोर साबित हो जाएगा। तो इसलिए जो अटैक किया गया है 18 मार्च को Pakistan के आर्मी के द्वारा, वो इसलिए भी किया गया है क्योंकि उनको दिखाना है कि Pakistan की आर्मी काफी स्ट्रांग है, काफी मजबूत है, और कोई ये ना सोचे कि अगर वो अटैक नहीं कर रहे हैं तो वो कमजोर हैं। 16 मार्च को क्या होता है कि एक सुसाइड बॉम्बिंग होता है Pakistan के मिलिट्री के कॉन्वॉय के ऊपर, जिसमें कि ऐसा बताया जा रहा है कि सात जो जवान हैं वो मारे गए और उसके बाद कुछ जख्मी हुए। और इस अटैक के बाद Pakistan के जो फॉरेन ऑफिस है वो एक प्रेस नोट रिलीज करते हैं, जहां पे वो ये बताते हैं कि Pakistan एज एन कंट्री वो काफ़ी रिस्पेक्ट करते हैं Afghanistan और वहाँ के लोगों का। कहने का मतलब है कि वो अपने अटैक को जस्टिफाई भी कर रहे थे और साथ में ये भी कह रहे थे कि Afghanistan के लोगों के लिए Pakistan या वहाँ के जो स्टैब्लिशमेंट है उनके दिल में काफ़ी रिस्पेक्ट है। Pakistan जब से भारत से अलग हुआ है तब से Pakistan में कभी भी कोई स्टेबल गवर्नमेंट रही नहीं, क्योंकि वहाँ पे कभी स्टेबल गवर्नमेंट था ही नहीं, इसलिए जो इन्वेस्टमेंट है या जो इफेक्टिव तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, कॉलेज, स्कूल, ये सब कभी बन नहीं पाया। और उसके बाद जो बहुत बड़ा जो एक रीज़न है वो ये है कि Pakistan का जो फॉरेन पॉलिसी है वो कभी भी इंडिपेंडेंट रहा नहीं और वहाँ के जो लीडर्स हैं वो बस अपने आप को सत्ता में काबिज रखना चाहते हैं और अपने आप को सत्ता में काबिज रखने के लिए वो पॉसिबली हर तरीके का इस्तेमाल करते हैं। और उसके बाद ऐसा कहा जाता है कि कभी भी गवर्नेंस में रिलीजन को इंक्लूड नहीं करना चाहिए, लेकिन Pakistan की पॉलिटिक्स में रिलीजन को इतना ज़्यादा इंक्लूड कर लिया गया है और शायद अब ये किसी के लिए पॉसिबल नहीं है कि Pakistan के पॉलिटिक्स से रिलीजन को बाहर किया जाए। उसके बाद क्या होता है कि जब 15 अगस्त 2021 को Taliban टेक ओवर करता है और Taliban ये क्लेम करता है कि वो शरिया कानून को मानता है। कहने का मतलब है ये एक इस्लामिक सेट ऑफ लॉ है जिसके तहत वो अपने आप को गवर्न करते हैं, अपने सोसाइटी को वो गवर्न करते हैं। तो पॉसिबिलिटी काफ़ी हाई है कि उस माइंडसेट के लोग जो हैं वो Pakistan में भी रहते हैं। तो कहीं ना कहीं जो Taliban Afghanistan वाला है वो उस Taliban को सपोर्ट करता है जो Pakistan में है। और उसके बाद क्योंकि Pakistan में खुद भी कोई स्टेबिलिटी नहीं है तो इसलिए भी देखा जाता है कि अलग-अलग फ्रैक्शंस को अलग-अलग लोग अलग-अलग टाइम पे सपोर्ट करते हैं। और उसके बाद चाहे Pakistan हो गया चाहे Afghanistan हो गया, वहां पे वेपन्स वगैरह प्रोक्योर करना काफ़ी आसान है। कहने का मतलब है कि जो असॉल्ट राइफल वहां के पुलिस या वहां के आर्मी के पास है, वैसा ही असॉल्ट राइफल जो कॉमन सिविलियंस है Pakistan या Afghanistan के उनके पास में भी है। तो जब दोनों साइड के पास सेम डिग्री ऑफ वेपन रहेगा तो कोई किसी के सामने वो झुकना नहीं चाहेगा और उस एरिया में डिप्लोमेसी या बातचीत का कोई तरीका एग्जिस्ट ही नहीं करता है। तो ये भी एक वजह है कि क्यों उनको अपनी बात को रखने के लिए उनको वायलेंट मेथड का इस्तेमाल करना पड़ता है। उसके बाद कभी यूएसए ने इन्वेड किया Afghanistan को, कभी यूएसएसआर ने इन्वेड किया Afghanistan को, कभी यूएसए ने सपोर्ट किया Pakistan को, कभी Afghanistan में जो लोग रह रहे हैं उनको। तो मोर और लेस ये एग्जैक्टली कह पाना कि कौन कितना सही है कौन कितना गलत है, हर यहाँ पे जो ग्रुप्स हैं वो अपने आप को सत्ता में काबिज रखना चाहते हैं। वो ये चाहते हैं कि उनका डोमिनेंस बना रहे और कहीं ना कहीं जो कंट्रोल रहे एरिया का वो उनके पास रहे। Afghanistan में वैसे ऑफिशियली चौदह ट्राइब्स हैं, उसमें से भी जो सबसे ज्यादा जो डोमिनेटिंग है वो पश्तून है। पश्तून क्या होते हैं? तो पश्तून जिसको कि हम नॉर्मली इंडिया में पठान कहते हैं। अब Afghanistan में जो डोमिनेंस है वो पश्तूनों का है, तो इनके अलावा जो और जो ट्राइब्स हैं वो काफी अपने आप को अकेला फील करते हैं। कहने का मतलब है कि अगर अभी भी अगर आप Taliban को देखें जो Afghanistan में है, तो वहाँ के जो लीडर्स है वो पश्तून कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, या तो कह ले वो पश्तून ट्राइब के हैं। तो अगर कहीं पे भी एक ही ट्राइब का डोमिनेंस रहेगा तो फिर जो अदर ट्राइब्स है वो अपने आप को काफ़ी रिजेक्टेड फील करेंगे। तो ये भी एक वजह है कि क्यों हर कोई अपने अपने हिसाब से एरिया को क्लेम करना चाहता है, हर कोई अपने अपने हिसाब से अपने मेथड का इस्तेमाल करना चाहता है अपने आप को रेलेवेंट बना के रखने के लिए। अब उसके बाद क्या होता है कि Pakistan की इकॉनमी वैसे ही बैंकरप्ट है और दोनों देशों के बीच में बॉर्डर लगता है। तो 1970s के दौर में क्या होता है कि बहुत सारे जो कॉमन सिविलियंस होते हैं Afghanistan के, वो मूव करके आ जाते हैं Pakistan में। अब क्योंकि बहुत सारे फैमिली जो मूव करके आ जाते हैं Pakistan में और यहाँ पे काफ़ी लंबे दिनों से रहना शुरू कर देते हैं, तो मोर और लेस वो अपना रोजगार को Pakistan में ही वो कुछ ढूंढ लेते हैं। उसके बाद क्या होता है कि Pakistan की जो सरकार है वो अब ढूंढना शुरू करते हैं कि उनके देश में कौन अब इलीगल तरीके से रह रहा है। तो जितने भी जो Afghanistan के लोग थे उनको भेजा जाता है। तो क्योंकि Pakistan की इकॉनमी बैंकरप्ट है, उनके पास अब बहुत पैसे हैं नहीं कि वो Afghanistan के जो लोग हैं, खास करके जो इलीगल तरीके से आए हैं, उनको अपने देश में वो रखें। तो क्योंकि Afghanistan के लोगों को वापस Afghanistan भेजा जा रहा था, तो इस एक्ट से भी जो Taliban Afghanistan थे वो काफ़ी नाराज़ होते हैं। वो मोर और लेस ऐसा वो चाह रहे थे कि Pakistan उन अफगानिस्तानियों को वापस ना भेजे। तो मोर और लेस Pakistan और Afghanistan के बीच में रिलेशन खराब होने के बहुत सारे वजह हैं, लेकिन अगर आप आसान शब्दों में समझो तो जिस तरीके से दोनों देशों ने अपने गवर्नेंस में रिलीजन का इस्तेमाल किया है, ये कह सकते हैं कि ये one of the main reason है कि क्यों Pakistan और Afghanistan दोनों अपने इंटरनल पॉलिटिक्स से ही और उस पॉलिटिक्स के कारण जो वायलेंस क्रिएट होता है उसमें ही परेशान है। और ये जो अटैक किया गया Afghanistan के फोर्सेस के द्वारा, पॉसिबिलिटी ऐसा है कि फ्यूचर में इस टाइप के अटैक और भी होंगे। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.